आज का जो विषय है जिसके बारे में हम बात करेंगे, आज कुछ नहीं बोलूँगी, सिर्फ़ इलाज बताऊँगी, सीधी बात है। कहते हैं ना, जो आज इलाज बताने जा रही हूँ, वो खुद ही सारे जवाब दे देगा कि ज़िंदगी में अगर झटके बार बार आ रहे हैं, पटकी बार बार आ रही है, उठने का नाम नहीं ले रहे, मनोबल टूटा पड़ा है, एकदम टूटते चले जा रहे हो। लोगों के, कहते हैं ना, नज़रों में कोई इज़्ज़त नहीं है आपकी, सीधी बात है। वैवाहिक, कहते हैं ना, विवाह हो तो गया, कहीं ना कहीं वो, वो जो सुख नाम की चीज़ कहीं ना कहीं देख नहीं रहे हो बार बार कहते हैं ना, कभी इधर भटक रहे, कभी उधर भटक रहे, कुछ नहीं हो रहा। ये मंगल दोष, जिसके टेवे में मंगल दोष है, मंगल बद है, ये सारी चीज़ें होंगी, कोर्ट कचहरी के मसले होंगे, हॉस्पिटलों के चक्कर होंगे। इज़्ज़त, मियाँ बीवी में इज़्ज़त, लोग इज़्ज़त करते, मियाँ बीवी तो छोड़ो, लोग आपकी इज़्ज़त करते, नहीं होएगा। अपने अंदर वो कहते ना, जिनके मंगल अच्छे होते क्या उनको पटकी नहीं पड़ती, उनके लाइफ में स्ट्रगल नहीं आती, उनको बहुत स्ट्रगल आती है, लेकिन उनका जो मनोबल होता है ना, वो एक सेनापति जैसा होता है, एक सोल्जर जैसे होता है कि मुझे, मैं एक रणभूमि में खड़ा हूँ, मुझे वो जंग जीतनी है, उसको सिर्फ़ और सिर्फ़ जीत दिखेगी। और जिसके मंगल बद है, मंगल कमज़ोर है, मंगल दोष है, उसको सिर्फ़ हर चीज़ में हार ही हार दिखेगी। और जब वो हार को देख लेता है तो वो डर जाता है, वो डर जाता है तो वो हथियार छोड़ देता है। हमारा काली का जो स्थान है, मूलाधार चक्र, वो है ना, कल भी इस चीज के बारे में बात की थी मैंने, गणपति जी का जो स्थान होता है, लेकिन जो मूलाधार चक्रा होता है वो भी काली का स्थान है, वहाँ मंगल स्थित है। जिसका मूलाधार चक्रा, ये जो काली का स्थान है, अगर वो पावर में नहीं है तो ये सारी चीजें होएँगी, अपने अंदर बल नहीं रहेगा। इंसान पीड़ा, हमेशा कुछ ना कुछ पीड़ा उसकी ज़िंदगी में होएगी। लेकिन जब हम कुछ चीजों के, कुछ साधना से, कुछ ऐसी विधियों से उसको जागृत कर लेंगे तो हमारा कौन क्या बिगाड़ पाएगा, क्योंकि अपने अंदर ही ऐसी शक्ति आ जाएगी कि जो चीज सामने देखेंगे पक्का पता है उसको कांटा मार के पिछाड़ मारेंगे। और वो ही लेवल की चीज आज बताने जा रही। कितने लोग बोलते हैं कि भाई मेरी राशि कौन सी, पहले तो एक आपको क्लियर कर दूँ, क्लियर कट एक चीज बता दूँ, राशि धनु राशि, वृश्चिक राशि। देखो भाई साहब, जब prediction, I only talk about, I only believe in predictive astrology, predictive study.
हम जब अपनी लाइफ के बारे में जानना चाहते हैं, जब हम राशि के बारे में पूछते हैं, तो आपको जो मतलब रखना चाहिए वो मतलब आपके लगन के असेंडेंट से रखना चाहिए, वो मेन चीज है। आप समझे? हाँ जी, हमारी नाम से कौन सी राशि, हमारे इससे कौन सी राशि, जैसे जो नवंबर में पैदा हुआ है वो वृश्चिक राशि हो गई, आप समझे? लेकिन ये नवंबर दिसंबर नहीं, नवंबर दिसंबर में पढ़ने का ही नहीं अपने को, सीधी बात लगन से देखने का। पहले में अगर एक है तो वो मेष, दो है तो वृषभ, ऐसा। आप समझे मेरी बात को? अब सबसे पहली चीज, मंत्र नोट डाउन करो, मंत्र नोट डाउन करो। आपको हिसाब नहीं क्या देने जा रही हूं, 21 दिन तक करना है, 21 दिन करो, फिर थोड़ा गैप देना तो दे दो, लेकिन 21 दिन में एक दिन का भी गैप मुझे नहीं चाहिए। अगर चाहते हो या तो भटकना है, अगर भटकना है इससे पूछ लेते हैं, अच्छा चलो उससे पूछ लेते हैं, पूछो पूछो पूछो, भटको भटको भटको, सीधी बात है, किसी का क्या जाएगा, फोन पे बोल देने का दो चार चीजें और छुट्टी हो गई, सीधी बात। लेकिन वाकई अगर हाथ खड़े हो गए हैं ना, तो आज जो चीज बताने जा रही हूँ उसका हिसाब नहीं, क्या लेवल की चीज है ये। पहले मंत्र नोट डाउन करो। ओम, जैसे बोल रही हूँ वैसे ही करना है। ओम काली महाकाली देवी क्रीं क्रिंग क्रांग क्रंग क्रंग कंग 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 क्लीम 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 फट स्वाहा। ये है ये मंत्र, हिसाब नहीं क्या है ये। अब हवन कुंड, गाय कोपला, देसी कपूर, घी डालकर अग्नि जला दी। आहुतियां पता है किस चीज की देनी है? लाल कलर के कपड़े के छोटे छोटे पीसेस कर लो, लाल रंग का कपड़ा, लाल सिंदूर, लाल चंदन, तिल, काले तिल, ठीक है, जौ, इस चीज का आपने मिक्सचर बना लिया। इस चीज से आपने आहुति देनी है 108 बार। मैं नहीं कह रही किलो किलो लेना है, हम होते कौन है ऊपर वाले को चढ़ावा। जैसे एक बार कंसल्टेशन की थी मैंने, मैं कहा एक एक चुटकी चढ़ानी है। नहीं नहीं SHAEINA जी, हमारा भी तो कोई फर्ज बनता है ना कि ऊपर वाले के लिए हम कुछ कर सकें। अरे हम होते कौन है ऊपर वाले को चढ़ावा देने वाले, हैं? सीधी बात है, उनको क्या लेना देना, वो हमारा भाव देखता है किस भाव से कर रहे, क्या चीज उसमें एक एक चुटकी भी अगर करते हो हमारा काम हो गया।
एक एक चुटकी से ही करना है, किलो किलो नहीं डाल देना कि बस काली प्रसन्न हो जाएँगी। काली आपकी आपकी वो कहते हैं ना बढ़ोतरी से प्रसन्न होगी, आपके अंदर जो बल आएगा उससे प्रसन्न होए, होएगी काली माँ। इस चीज से एक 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 बार मंत्र बोलना आहुति दी, एक बार मंत्र बोलना आहुति दी, एक बार मंत्र बोलना आहुति दी। मैं कहती ब्रह्म मुहूर्त में कर लो या तो, या रात के समय करो, दस बजे के बाद कर लो। घर का ना, घर का आप माहौल देखना, आप घर का एक पावर देखना, अपने अंदर एक पावर देखना, हिसाब नहीं, हिसाब नहीं भाई साहब। इक्कीस दिन तक करो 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 करो। आपको एक और बात बताती, लाल ईंट होती, लाल ईंट, लाल ईंट को आपने शहद में डुबोना है, लाल कपड़े से बाँध के इसको मंगलवार को सूर्य अस्त के बाद दबा दो, गाड़ दो, किधर गाड़ दो। अगर सिर्फ मंगलवार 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 ही करते हो बढ़िया रहेगा मामला। इसके साथ साथ अगर मंगलवार से एक और अच्छी चीज शुरू कर दो, गुड़ जो क्या कहते हैं, गुड़ की चाशनी में तंदूर की रोटी, आठ तंदूर की रोटी, आप समझे, ये अगर आप मजदूरों को जाकर बांट दो, उसके साथ साथ कुछ और भी खिलाओ, कोई दिक्कत नहीं। वो भी कहेगा कि ये क्या गुड़ की रोटी दे दी तंदूर, उसके साथ में सब्जी सुब्जी दाल दूल खिला दो। इसको अगर आप कंटिन्यूटी में कंटिन्यूटी में ये जो झटके आ रहे, कभी किस चीज का झटका, कभी इस चीज का झटका, एक चीज से बाहर आते तो दूसरी चीज आ जाती, दूसरी चीज से बाहर आ जाते तो चौथी चीज बाहर आ, अभी करे तो करे क्या। इलाज मेरे पास बहुत है, इलाजों की कमी नहीं मेरे पास। आप करने वाले बनो ना, आपके होश ना उड़ गए, ऐसे ऐसे इलाज भी है। लेकिन वही बात है, मेरी भी एक मर्यादा है, वीडियो में कुछ चीजें बोल सकती, कुछ चीज नहीं बोल सकती, सीधी बात है। ठीक है, चलो चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरा दिल अपने दिल से जोड़ दो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।